हेलो दोस्तों नमस्कार आज बंटी कीचन में आप सबका स्वागत है और आज बनने जा रहा है तर्बूज के छिलके का मुरब्बा तो कैसे आईए कैसे बनाते हैं उसको देखते हैं यहाँ पे इसको गोदा जा रहे हैं अधर कहा जा रहे हैं इस तरीके से सबको फोक की मदब से गोदली ची देखिए इस तरीके से फोड़ से करेंगे प्लेट पर रखे तो उसके दूसरे साइट भी हो जाएगा आप चोपिंग बोर्ड पे भी कर सकते हैं इस तरीके से इसमें छेद बना दे देखिए दोनों तरग और इस तरीके से मैंने देखिए सारा यह कर लिया है अब देख सकते हैं हाथ पर करेंगे तो थोड़ा सा धानी से क्योंकि आर पर गए तो आपका हाथ रुकसान हो सकता है तो हाथ पर ना ही करें कोई चीज पर रखके करें और जो भी पार्ट्स है इस टैप का भी छोटा बड़ा जो भी निकलता है उसको भी ले ले क्योंकि गर में ही इवान रखना है सब खादेंगे तो वह सही है देखिए इस तरीके से सब को मैंने कर लिया है अब इसमें जाये कारा पानी उबल गया है और इसी में मैं यह डाल दूंगी तर्बूज के छिलके जो मैंने ऐसे प्रिक करके रखा है इस तरीके से आप प्रिक कर लें जो भी आपके पास है कारफो काटा जो भी हो उससे आप कर सकते हैं और इसको अब 15-20 मिनट उबालना है, जब तक ये थोड़े सौप्ट ना हो जाए, तब तक मैं इसका चासनी बना लूँगी, ये देखिए हो गया, अब मैं इसको उबालूँगी, पहले 5 मिनट तेज आज पर उबालूँगी, और फिर धीमा कर दूँगी, जब पानी उबल तब मैं नॉर्मल क्योंकि पानी उबल ले के बाद, फिर आप किसी भी टेंपरेचर में उबाल सकते हैं, आप देख सकते हैं, पांस मिनट मैंने तेज आज पर उबाल लिया है, आप दस मिनट मैं और इसको उबालूँगी, फिर मैं गयास का प्लेम बन कर, हमारा ये, आप स्टार्टिंग में जो देखा, और अभी देखिए, इसको मैं निकाल लूँगी, निकाल अभी देखिए, और प्र गड़ी देखिए आपकेशिंगे टीज़ देखिए, एक रोंके इसको मैं निकाल, बालूँगी देखिए, निकाल अभी देखिए, जोगन देखिए तीन ढखकन चीनी मैंने दिया है 200 ग्राम, 200 ग्राम मैंने चीनी दे दिया है ये बनेगा इसे चाशनी, ये डिजॉल्ब हो गया, आप यहीं पर मैं इसमें निम्बू डाल रही हूं इससे हमारा चाशनी जमेंगा नहीं केबरा एसेंस से ये देखिए, ये में डालूंगी, एक चमच, और फूड कलर भी केब्दी जमें धाशनी के डालूंगी ये एक एक करते हैं ये डेकिए करके रहा है ये एक एक इसमें डाल लूंगी और मैं इसको आप 10-15 मिनट इसमें पकाऊंगे दोस्तों पकाना है जब तक एक तार का चासनी कि ना हो जाए कि यह देखें दोस्तों अब हमारे तर्बूज के चिलके का मुरब्बा रेडी है और मैं इसे आपको उठाके दिखाती हूं यह देखें देख रहा हूं कि तद जूसी है तो इसी तरीके से आभी बनाईए